अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। Maths की ऑनलाइन क्लास में आप सभी बच्चों का welcome है। सभी बच्चे अपनी Maths की बुक ओपन कर लीजिए, जैसे कि आप सभी बच्चे जानते हैं। लास्ट क्लास में हमने एक्सरसाइज Ex-9.2 के टू क्वेश्चंस किए थे, क्वेश्चन नंबर वन और टू, जिसमें प्लस माइनस किया था रेशनल नंबर्स को। आज करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री से स्टार्ट। इसमें क्वेश्चन नंबर थ्री है फाइंड द प्रोडक्ट। यहाँ पर आपको प्रोडक्ट करना है रेशनल नंबर्स का। प्रोडक्ट का मतलब होता है मल्टीप्लाई करना है, टू रेशनल नंबर्स दिए गए हैं उनको मल्टीप्लाई करना है। ओके, पेज नंबर 190 पर है एक्सरसाइज Ex-9.2 क्वेश्चन नंबर थ्री। सभी बच्चे ओपन कर लीजिए Maths की बुक। चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कॉपी में किस तरीके से करना है। कॉपी में मैथ एक्सरसाइज Ex-9.2 आज की डेट मेंशन कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर थ्री से स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री है फाइंड द प्रोडक्ट। आपको प्रोडक्ट पता लगाना है रेशनल नंबर्स का। फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है थ्री, फर्स्ट क्वेश्चन है नाइन अपॉन टू, इसको मल्टीप्लाई करना है माइनस सेवन अपॉन फोर से। तो क्या करना है, सिंपल, अभी डिनोमिनेटर सेम करना है, डिनोमिनेटर को सेम करने की ज़रूरत नहीं है और ना ही ज़रूरत है एलसीएम लेने की। सिंपल मल्टीप्लाई करना है। जैसे मल्टीप्लाई करते हैं ऊपर वाले नंबर को ऊपर वाले नंबर से, और यानी न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से करेंगे, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से करेंगे। अगर कुछ कट रहा है तो वो आप ऊपर नीचे काट सकते हैं, ऐसे भी काट कर काट सकते हैं और ऐसे भी काट सकते हैं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नाइन सेवन ज़ा कितने होते हैं, नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री, साइन आएगा माइनस का, अपॉन में फोर टू ज़ा एट। अगर ये आपस में कट रहा है तो इसको काट दीजिए, और अगर नहीं कट रहा है तो यही आंसर है। प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा इजी है रेशनल नंबर का करना, बहुत ज़्यादा, क्योंकि इसमें ना एलसीएम लेना होता है ना ही डिनोमिनेटर को सेम करना होता है, इसलिए सबसे ज़्यादा इजी यही है। नेक्स्ट है थ्री अपॉन टेन को मल्टीप्लाई करना है माइनस नाइन से। मैंने आपको पहले भी बताया था, अगर कोई भी रेशनल नंबर है, यानी कोई भी नंबर है, अगर उसके नीचे कुछ भी डिनोमिनेटर नहीं है, यानी कि वन है। अब क्या करना है, आ, इसको नॉर्मल मल्टीप्लाई कर देते हैं, न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से और डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से। तो नाइन थ्री ज़ा कितना हुआ, ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन माइनस का होगा क्योंकि प्लस माइनस माइनस होता है, और टेन वन ज़ा टेन। अगर कट रहा है तो काट दीजिए, नहीं कट रहा है तो यही आंसर है। नेक्स्ट है थर्ड, इजी है ना बहुत, सबसे इजी प्रोडक्ट करना ही होता है। माइनस सिक्स अपॉन फाइव, इसको मल्टीप्लाई करना है नाइन अपॉन इलेवन से। तो क्या करेंगे, पहले न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करेंगे, तो nine six are nine six are है फिफ्टी फोर और माइनस का आएगा फिफ्टी फोर क्योंकि ये माइनस है, और इलेवन को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टी फाइव आएगा।
अब अगर कट रहा है तो काट दीजिए, नहीं कट रहा है तो minus fifty four upon fifty five ही आंसर है। अब है नेक्स्ट फोर्थ करेंगे। फोर्थ है थ्री अपॉन सेवन, इसका प्रोडक्ट करना है यानी इसको मल्टीप्लाई करना है माइनस टू अपॉन फाइव से। अब भी सेम करेंगे, न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करना है, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से करना है। तो थ्री टू ज़ा कितना होता है सिक्स, माइनस का आएगा, एंड सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव। अब अगर कट रहा है तो काट दीजिए, नहीं तो माइनस सिक्स अपॉन में थर्टी फाइव आंसर है। बहुत ईजी है प्रोडक्ट। अब है नेक्स्ट फिफ्थ, फिफ्थ पार्ट है थ्री अपॉन इलेवन का प्रोडक्ट करना है यानी इसको मल्टीप्लाई करना है टू अपॉन फाइव से। सेम क्या करेंगे, न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई कर दीजिए और डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से। थ्री टू ज़ा सिक्स एंड इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव। अब अगर ऊपर नीचे कट रहा है तो काट दीजिए, नहीं तो यही आंसर है। उसके बाद है next sixth, three upon minus five को मल्टीप्लाई करना है माइनस फाइव अपॉन थ्री से। अब क्या करेंगे, पहले मल्टीप्लाई कर दीजिए, या फिर मैंने कहा था कि इनको ऊपर नीचे काट भी सकते हैं, माइनस फाइव से माइनस फाइव को कट कर दीजिए, लेकिन मल्टीप्लाई करेंगे जो करते आ रहे हैं। तो थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, ये आ गया माइनस का फिफ्टीन, अपॉन में फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, ये भी आ गया माइनस का फिफ्टीन। अब पहले माइनस से माइनस कट गया, फिफ्टीन वन ज़ा फिफ्टीन एंड फिफ्टीन वन ज़ा फिफ्टीन, तो आंसर आया वन। वन भी लिख सकते हैं, वन अपॉन वन भी लिख दो, नो प्रॉब्लम। तो ये है इसका आंसर, क्योंकि मैंने कहा था कि कोई भी नंबर है पॉजिटिव नंबर, यानी अगर कोई भी नंबर है उसके नीचे डिनोमिनेटर में कुछ भी नहीं है तो इसका मतलब वन है, हमेशा है, ऑलवेज। और इसको अगर आप चाहें तो ऊपर नीचे भी काट सकते हैं, माइनस फाइव से माइनस फाइव को काट दीजिए, थ्री से थ्री को काट दीजिए तो भी वन आ जाएगा, दोनों तरीके से कर सकते हैं। अब है next question, question number four. Three question complete हो गया है। क्वेश्चन नंबर फोर है फाइंड द वैल्यू ऑफ, नीचे रेशनल नंबर्स दिए गए हैं, आपको उनकी वैल्यू बतानी है, निकालनी है, सॉरी ऑफ। ये देखिए क्वेश्चन नंबर फोर है फाइंड द वैल्यू ऑफ। नीचे अब डिवाइड में दिए गए हैं रेशनल नंबर्स, डिवाइड में हैं, आपको क्या करना है, इनकी वैल्यूज निकालनी है, यानी इनका सॉल्यूशन निकालना है। फर्स्ट दिया गया है माइनस फोर को डिवाइड किया गया है टू अपॉन थ्री से। अब कैसे करोगे, अब क्या करते हैं, डिवाइड का साइन को मल्टीप्लाई में चेंज करने के लिए क्या करते हैं, रेसिप्रोकल कर देते हैं नंबर को। Minus four as it is रहेगा, यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे इसको थ्री अपॉइंट टू कर देंगे तो फिर इसको इजीली, ये इजी हो जाएगा। डिवाइड भी इसका मतलब इजी होता है रेशनल नंबर्स में। चलिए देखते हैं कॉपी में किस तरीके से करना है। तो फर्स्ट पार्ट है इसमें कि माइनस फोर को डिवाइड करना है किससे, टू अपॉन थ्री से।
तो डिवाइड कैसे करेंगे? पहले इसको मल्टीप्लाई करेंगे, जैसे यहाँ हम साइन चेंज करेंगे तो ये रेसिप्रोकल हो जाएगा, यानी टू अपॉन थ्री का थ्री अपॉन टू हो जाएगा और बीच में अब ये हो जाएगा फिर इजीली मल्टीप्लाई थ्री अपॉन में टू, इसका मतलब यहाँ पर वन है। अब इसको नॉर्मल जैसे मल्टीप्लाई ऊपर किया था वैसे कर दीजिए। फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, यानी ये हो गया माइनस का ट्वेल्व अपॉन में टू वन ज़ा टू, जो कट रहा है काट दीजिए, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो आंसर आया माइनस सिक्स अपॉन वन भी कर सकते हैं। अब है नेक्स्ट सेकंड पार्ट, बिल्कुल इसी तरीके से करना है। माइनस थ्री अपॉन फाइव को डिवाइड करना है टू से, तो क्या करेंगे, पहले साइन चेंज करेंगे। जैसे आप साइन चेंज करेंगे तो ये रेसिप्रोकल हो जाएगा, minus three upon five multiply, इसका मतलब ये टू अपॉन वन था तो ये वन अपॉन टू हो जाएगा। तो आप क्या करेंगे, थ्री वन दा थ्री अपॉन फाइव टू दा टेन, आंसर आएगा माइनस थ्री अपॉन में टेन। इजी है ना। अब करेंगे नेक्स्ट थर्ड, सिर्फ साइन चेंज करना होता है डिवाइड का, आ, दूसरे वाले नंबर को रेसिप्रोकल कर दो और सिंपल मल्टीप्लाई करो। थर्ड है माइनस फोर अपॉन में फाइव डिवाइड करना है इसको माइनस थ्री से। क्या करेंगे, पता है हमें इसके नीचे वन है, यहाँ पर साइन चेंज करेंगे सबसे पहले तो minus four upon five divide को मल्टीप्लाई का साइन, साइन चेंज किया। अब क्या करेंगे, वन अपॉन में माइनस थ्री, अब मल्टीप्लाई कर दीजिए, माइनस फोर वन दा माइनस फोर, फाइव थ्री दा माइनस का फिफ्टीन। अब ये माइनस से माइनस कट गया, आंसर आया फोर अपॉन में फिफ्टीन। इजी है। अब है next fourth part, fourth part है minus one upon eight divide करना है थ्री अपॉन फोर से। तो क्या करेंगे, सेम वही procedure, one upon eight sign change किया, मल्टीप्लाई का आ गया एंड रेसिप्रोकल कर दिए, फोर अपॉन थ्री हो गए। अब मल्टीप्लाई कर दीजिए, फोर वन दा फोर, एट थ्री दा ट्वेंटी फोर, कट रहा है तो काट दीजिए, फोर वन दा फोर और फोर सिक्स दा ट्वेंटी फोर, आंसर आया वन अपॉन में सिक्स। माइनस भी था यहाँ पर, सॉरी, माइनस वन अपॉन में सिक्स। अब है फिफ्थ, फिफ्थ है माइनस ट्वेल्व अपॉन में थर्टीन डिवाइड करना है वन अपॉन सेवन से। तो क्या करेंगे, सबसे पहले साइन को चेंज करेंगे, तो माइनस ट्वेल्व अपॉन में थर्टीन मल्टीप्लाई सेवन अपॉन में वन। अब मल्टीप्लाई कर दीजिए, ट्वेल्व सेवन का कितने होते हैं, सॉरी ट्वेल्व नहीं है ये टू है, तो ये था टू अपॉन में, सॉरी टू को मल्टीप्लाई करना है सेवन से, तो टू सेवन ज़ा फोर्टीन, माइनस का फोर्टीन आ गया, एंड थर्टीन वन ज़ा थर्टीन, कट रहा है तो काट दीजिए, नहीं कट रहा है तो यही आंसर है। माई अब है नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स्थ, इसको करेंगे माइनस सेवन अपॉन में twelve divided by minus two upon में थर्टीन, थर्टीन से इसको डिवाइड करना है। तो क्या करेंगे, साइन चेंज करेंगे, माइनस सेवन अपॉन में ट्वेल्व, साइन चेंज करते ही रेसिप्रोकल हो जाएगा, यानी कि थर्टीन अपॉन में माइनस टू हो जाएगा। अब इसे मल्टीप्लाई कर दीजिए, जैसे करते हैं सेवन को थर्टीन से मल्टीप्लाई कीजिए तो थर्टीन सेवन ज़ा माइनस का नाइन्टी वन एंड ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, ये भी माइनस का हुआ। अब जो कट रहा है पहले साइन काट दीजिए, अगर ninety one upon twenty four cut रहा है तो इसे काट दीजिए, नहीं तो आंसर क्या आया ninety one upon twenty four ही है। अब करेंगे next part, seventh part. Seventh part है थ्री अपॉन में थर्टीन डिवाइड करना है minus four upon sixty five से। तो क्या करेंगे, सबसे पहले साइन चेंज करेंगे, रेसिप्रोकल करेंगे, थ्री अपॉन में thirteen multiply minus four upon में सिक्सटी फाइव, साइन चेंज हुआ और सॉरी कहाँ करा, सॉरी रेसिप्रोकल नहीं किया तो दोबारा करेंगे सेवन्थ पार्ट, थ्री अपॉन में thirteen divided by minus four upon में सिक्सटी फाइव, थ्री अपॉन में थर्टीन, साइन चेंज करेंगे तो आएगा मल्टीप्लाई थर्टीन है ये, सिक्सटी फाइव अपॉन में माइनस का फोर। अब मल्टीप्लाई कर दीजिए, सिक्सटी फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए कट रहा है, पहले इसको काट दीजिए, थर्टीन वन ज़ा थर्टीन, थर्टीन फाइव ज़ा सिक्सटी फाइव, अब ये हो गया थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और माइनस फोर, वन को माइनस फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का फोर आ गया आंसर। तो आ, क्योंकि माइनस को नीचे नहीं लगाते हैं नेगेटिव को, तो इसको बीच में लगा दीजिए, माइनस फिफ्टीन अपॉन में फोर आंसर। इसी के साथ एक्सरसाइज Ex-9.2 कंप्लीट होती है। उम्मीद है आपको समझ आई होगी, अच्छी लगी होगी। चलिए नेक्स्ट क्लास में न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।